सब्सक्राइब करें Fully4world YouTube channel को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी न्यू तमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world YouTube channel. मेरा नाम है आज़म। आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें हम सीखने वाले हैं कि हम घर में यूज़ होने वाली तमाम इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ों के वाट कैसे निकाल सकते हैं। मान लीजिए आपके पास घर में फ़ैन है या फिर वॉशिंग मशीन है या फिर Air Conditioner, रेफ्रिजरेटर, कोई भी एक इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ ले लें, उसके ऊपर वाटेज नहीं लिखे हुए, आप कैसे जो है उसके वाट निकाल सकते हैं, उसका Formula क्या है, मुकम्मल हम डिटेल में यहाँ पर जानेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो हमारे Fully4world YouTube channel को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दूं कि आपके पास क्लैम्प मीटर होना चाहिए जिससे आप वोल्ट और एम्पेयर टेस्ट कर सकें, तभी आप वाटेज इजीली निकाल पाएंगे। यहाँ पर इसका Formula जो है वो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। इसका Formula जो है वो है V multiply C multiply P F, मतलब volt multiply current multiply power factor. अब ये क्या क्या चीज़ें हैं इसको समझना ज़रूरी है। यहाँ पर आप इन ती, तीनों चीज़ों को आपस में मल्टीप्लाई जब कर देंगे तो आगे आपका आंसर आ जाएगा, खुद ब खुद जो वाटेज है वो आपके सामने आ जाएंगे। चलिए यहाँ पर अब मैं बताता हूँ आपको कि वोल्ट जो है घर में वोल्टेज होते हैं, जैसे 220 वोल्टेज होते हैं या 230 वोल्टेज होते हैं। सबको पता है कि घरों में जो यूज़ होते हैं वो 220 वोल्टेज होते हैं, 220 वोल्ट पर हर चीज़ ऑपरेट होती है घरों में जो वोल्टेज होते हैं। उसके अलावा जो ये सी है ये करंट है। करंट मतलब कि वो जो मशीन है इलेक्ट्रॉनिक्स, मान लीजिए वॉशिंग मशीन है, तो वो करंट कितना लेती है, कितने लोड पर चलती है, कितना करंट लेती है, मतलब उसके अम्पेयर, करंट से हम मुराद अम्पेयर उसके लेंगे, मतलब उसका लोड, उसका करंट, उसके अम्पेयर कितने हैं। और इसके बाद आ जाता है पावर फैक्टर, जिसकी वैल्यू घर में तो तकरीबन ज़ीरो पॉइंट एट, ज़ीरो पॉइंट नाइन होती है, तो इसकी वैल्यू तो हमें एग्जैक्ट पता चल जाएगी। घर में इसकी वैल्यू मैक्सिमम ज़ीरो पॉइंट एट, हम ज़ीरो पॉइंट एट या ज़ीरो पॉइंट नाइन ले लेंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें वोल्ट चेक करना है, तो चलिए हम किसी भी चीज़ का वोल्ट चेक कर लेते हैं। घर में नॉर्मल हम मतलब किसी भी स्विच पे जाकर वोल्ट पहले चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्लैम्प मीटर होना चाहिए, जिस पे मैंने दोनों टर्मिनल जो है आप देख सकते हैं सॉकेट में लगा दिए हैं, जहाँ पर हम नॉर्मली सॉकेट लगाकर आयरन या फ़ैन कुछ भी चलाते हैं। तो आपने मल्टीमीटर को आपने अपने जो क्लैम्प मीटर है उसको सिलेक्ट करना है वोल्टेज पर, ए सी वोल्टेज पर, डीसी वोल्टेज पर आपने सिलेक्ट नहीं करना। तो यहाँ पर एसी वोल्टेज पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी एसी वोल्टेज आ चुके हैं। ओके, तो एसी वोल्टेज पर आपने रखकर इसको सिलेक्ट कर लेना है। अब हम इसको जो है चेक करेंगे। अभी जो है 2 पॉइंट कुछ हम पे वोल्टेज दे रहा है। हम स्विच को जैसे ही ऑन करके चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने 230 जो है वोल्ट इसमें आ रहे हैं, 230.5 यानी कि 230 वोल्ट इसमें मैक्सिमम है।
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि घरों में 220 230 वोल्टेज पर ही हर चीज़ ऑपरेट होती है। तो यहाँ पर 230 वोल्ट जो है हम काउंट कर लेते हैं और इसको हम लिख लेते हैं। तो जी हाँ, यहाँ पर हमारे वोल्टेज जो है वो आपने देखा कि वोल्टेज हमारे जो थे वो घर में नॉर्मल 220 होते हैं, लेकिन आपके सामने 230 आ रहे थे मैक्सिमम। तो हम यहाँ पर 230 वोल्ट जो है वो रख लेंगे। 230 वोल्ट हमारे आगे। अब हम चेक करेंगे घर में किसी भी मशीन का, कोई भी मोटर हो या फ़ैन हो या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ का हम करंट देखेंगे। तो करंट जो है जानने का तरीका क्या है वो हम पहले सीख लेते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अभी चेक करने जा रहा हूँ आपके सामने जो पानी पंप मोटर है उसका, पानी वाली मोटर का हम अम्पेयर करंट जो है वो चेक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ऑन है, तो ऑन करके ही हमेशा चेक किया जाता है। फ़ैन हो, एयर कंडीशनर हो, रेफ्रिजरेटर हो, ऑन करके ही चेक होगा। अब उसकी जो मेन वायर होगी जो कि मोटर की तरफ जा रही है, उस मेन वायर के ऊपर आपने एक वायर के ऊपर अपने मीटर को अम्पेयर्स पर सेलेक्ट करके एसी अम्पेयर पर, डीसी अम्पेयर नहीं, एसी अम्पेयर पर सेलेक्ट करके आपने इसको लगाना है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं डीसी है। मैं सेलेक्ट वाले बटन को प्रेस करूँगा तो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है एसी अम्पेयर। तो अब मैं जो है इसका क्लैंप जो है वो इसकी एक वायर पर लगा दूंगा। तो चलिए रेड वाली वायर पर मैं इसका क्लैंप लगा देता हूँ। हमें यहाँ पर इसके रनिंग जो अम्पेयर हैं वो बता देगा। रनिंग में आपको हमेशा इसके अम्पेयर चेक करने होते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 3.2 मैक्सिमम इसके अम्पेयर्स आ रहे हैं, 3.2। तो अभी हम नोट कर लेंगे कि 3.2 इसके अम्पेयर हैं। ओके, अभी यहाँ पर अम्पेयर्स तो हमारे सामने आ चुके हैं। अभी हम इसके फॉर्मूले की तरफ जाएंगे और वहाँ पर इसके अम्पेयर्स भी हम वहाँ पर लिखेंगे और फिर आगे कैलकुलेट करके मैं आपको इसके वाटेज निकालना सिखा देता हूँ। जैसे कि आपने देखा कि हमारी पंप मोटर का जो करंट था अम्पेयर यानी कि वो आ रहे थे 3.2, तो मैं यहाँ पर 3.2 अम्पेयर लिख लेता हूँ। इसको मल्टीप्लाई अब हम करेंगे 0 पॉइंट, ये हमारा पावर फैक्टर है, पावर फैक्टर लास्ट में था 0.8 या 9 आप ले लें, घर में नॉर्मल 0.89 ही होते हैं। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करने से हमारा जो यहाँ पर आंसर आएगा वो हमारे होंगे वाट, जो कि हमारे उस मशीन के होंगे। अब यानी कि हम वाट मौजूद कर रहे हैं। वोल्टेज हमने घर के लिए जो कि हम ना भी लेते तो मैक्सिमम हम 220 से इसको मल्टीप्लाई कर सकते थे, तो 220 या 30 हमने जैसा कि देखा 230 थे तो 230 पकड़ लिए। अब जिस चीज़ के हम वाट निकालना चाह रहे हैं वो चीज़ ये है, मतलब कि हमने करंट किसका चेक किया, पानी वाली पानी वाले जो पंप मोटर है उसका हमने करंट चेक किया, तो मतलब अब हम जो इसके वाट निकलेंगे वो मोटर के होंगे, तो उसके एम्पेयर हमने यहाँ पर लिख लिया। अब मान लीजिए अगर आप एयर कंडीशनर के यहाँ पर एम्पेयर लिखते हैं तो हम एयर कंडीशनर के वाटेज आगे निकाल पाने थे हमने। तो अब हमने मोटर के चेक किया, अब हम मोटर के वाटेज निकाल रहे हैं। तो ये हमारा घर का करंट हो गया जो कि वोल्टेज है, और यहाँ पर जो है जो करंट है हमारा एम्पेयर वो हमारी मशीन का है, जो भी मशीन है जैसे कि वाटर पंप है। आगे हमने मल्टीप्लाई करना है पावर फैक्टर से। अब इसको मल्टीप्लाई करने के लिए मैं कैलकुलेटर का यूज़ करता हूँ। तो चलिए यहाँ पर हम यहाँ पर 230 मल्टीप्लाई हम करेंगे। यहाँ पर मैं इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा कर लूँ, ओके। 230 मल्टीप्लाई हम करेंगे आगे 3.2 से, सॉरी 3.2, 3.2 से फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे इसको 0.9, पावर फैक्टर आ गया, वोल्टेज आ गए यहाँ पर, ये हमारे पास 3.2 जो है इसके अम्पेयर आ गए जिसके हम वाटेज निकालना चाह रहे हैं, और 0.9 हमारा पावर फैक्टर। ओके, अभी हम ये जो है इसको बराबर कर लेते हैं और यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर इसके जो मेन इसके वाट है वो हमारे सामने निकल कर आ गए, छः सौ छः सौ बासठ वाट की ये हमारी मोटर थी जिसके अम्पेयर हम अभी चेक कर रहे थे। तो मतलब मैक्सिमम साढ़े छः सौ की ये साढ़े छः सौ वाट की ये मोटर है। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका था, ये सिर्फ आपको याद रखना होता है। वोल्ट मल्टीप्लाई करंट मतलब ampere multiply power factor, power factor की वैल्यू ये होती है। इस पर मैं एक सेपरेट भी वीडियो बना दूंगा कि पावर फैक्टर क्या चीज़ होती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। ये एक छोटा सा Formula था लेकिन हमें पता होना चाहिए, इंटरव्यू के दरमियान दरमियान में भी ये पूछा जा सकता है। इंटरव्यू में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो Fully4world YouTube channel को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।